दोस्तो इस वीडिये में हम आपको चंडिगर से शिमला तक का कम्पलीट रोड ट्रिप दिखाने वाले हैं और दिखाएंगे आपको रोड से जाने के लिए कौन सी दिक्कत आती है रोड कंडिशन कैसी है कितना डिजल पट्रॉल लगेगा कितना टोल्टक्स लगेगा डबल रोड कहां तक है चड़ाई कहां कहां पर है कौन कौन से में शहर आते हैं और आप ब्रेकफास्ट लंच करने के लिए बजट और बढ़िया होटल ढबा कहां देख सकते हो फोटो क्लिक करने के लिए कौन से जगा बेटर रहेगी यह सफर हमने चंडिगाड से स्टार्ट किया था सबसे पहले यहां पर में रोड पे आएगा नाडा साइब बाला चौंग उसके थोड़ा सो आगे जाकर फिर आएगा ओल्ड पंचकुला चौंग यहां से आप लेफ्ट साइट को चंडिगाड को जा सकते हैं और सिधा रस्ता जाएगा शिमला की और ओल्ड पंचकुला से शिमला की दूरी 107 किलोमेटर की है और चंडिगाड से शिमला की दूरी 113 किलोमेटर की है आप वाय चंडीगड होगे अंदर से आ सकते हो या बाहर जिर्खपूर से भी आ सकते हो आपको यहाँ थोड़ी सेफटी लेके चलना पड़ेगा हर इक जगा वे पुलिस का नाका भी लगा हुआ है आप अपनी पूरी सेफटी लेके चले, सील्ड बेल्ट और गाड़ी के डॉकुमेंट्स पूरे होने चाहिए तब भी सफर का पूरा अनाद आएगा इस वीडियो में हम जब शिमला के पास पहुँचे थे तो वहां का व्यू बहुत ही अमेजिंग हो गया था कुदरत की हसीन वादियों का बहुत ही सुंतर नजारा देखने को मिला था ऐसा मौसम आपने किसी और वीडियो में बहुत कम देखा होगा रोड पर बादल ऐसे दिख रहे थे जैसे सारी जन्नत यहां ही आ गई हो इस वीडियो को एंड तक जुरूर देखें आपको वीडियो में सारा रास्ता दिखाएंगे हिमाचल में एंट्री फिस कितनी है वैसे तो ओल्ड पंचकुला से शिमला तक जाने के लिए आपको ढ़ाई से तीन घंटे लग जाते है पर ये वीडियो पूरे एक घंटे की है आप इस वीडियो में पूरा रोड देख सकते हो ये वीडियो हमने पंचकुला से होते हुए में में जगा की शिमला लिफ्ट पार्किंग तक की बनाई है आप शिमला लिफ्ट तक कैसे अपनी कार लेके जा सकते हो तो बने रही है हमारे साथ चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और उसके आगे फिर जाके आता है में जगा आता है में शिमला हाईवे से ही टोल टक्स यहाँ पर आपको 35 रूपिस का टोल टक्स देना होगा पहले तो यहाँ 30 रूपिस था मगर हर बार टोल टक्स बढ़ रहा है अब थर्टी फाइव रूपिस हो गया है चलो देखते हैं यहाँ पर कितना टोल टक्स रखता है लिखा तो इन्होंने 30 रूपिस हुआ है मगर हमारे फास्ट टक्स से 35 रूपिस ही कटे है हर बार टोल टोल टक्स बढ़ता ही जा रहा है चलो आगे चलते हैं आपको एक और बात बता दे इस रोड पर आप 60 किलो मेटर से उपर गार नहीं चला सकते नहीं तो आपका चलान हो जाएगा यहां पर सब गाड़ियां 60 किलो मेटर की स्पीड पर ही जा रही है उसके बाद आयाता है चंडी मंदर चौंग यहां से राइट मुड के आप मोरनी हिल जा सकते हो मोरनी हिल का रास्ता भी बहुत अमेजिंग है यहां से मोरनी हिल की दूरी तकरीबन 15-20 किलो मेटर की है अगर आप मोरनी हिल की पूरी वीडियो देखना चाते हो तो हमारे चैनल पर आके मोरनी हिल की वीडियो चेक कर सकते हो अगर आप वीकेंड के कुछ पीसफुल पल बिताना चाते हो तो मोरनी से बढ़िया कोई हिल स्टेशन नहीं हो सकता यहां की ठंडी-ठंडी हावा आपको दिवाना बना देगी यह हिल स्टेशन चंडीगाड से 40 किलो मिटर की दूरी पर है और उससे थोड़ा आगे जाके टिकर ताल लेक है जहां पे आप बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटिस कर सकते हो वहां पे आप बोटिंग पेरागलाइडिंग जैसी एक्टिविटिस कर सकते हो यह देखे यहां पे भी पुलिस का नाका लगा हुआ है अगर आप रेड लाइट क्रोस करते हो या ओवर स्पीर चलाते हो तो आपका on the spot चलान हो जाएगा अब थोड़ थोड़ यहां पर पहाड दिखने लग गए है इससे थोड़ा आगई जाके आगया है बद्धी पिंजोर चौंक लेफ्ट साइड जाता है पंजोर को रास्ता और आप बद्धी भी यहां से जा सकते हो पंजोर तो यहां से सिर्फ पांच मिनट की दूरी पर है और सिधा रास्ता जाता है शिमला की ओर बस इसी चौंक से ही चड़ाई शुरू हो जाती है और बहुत ही अमेजिंग सीन दिखने शुरू हो जाते है अभी थोड़ी ट्रैफिक कम है क्योंकि हमने ये टूर सुबा सुबा किया था अगर आप यहां दुपैर के टाइम ड्राइब करोगे तो आपको यहां बहुत बस यहीं से पहाड शुरू हो जाते हैं वह देखो सामने जो पहाड दिख रहे हैं चंडी-गळ से शिमला जाने के लिए सबसे पहले ऊंचा पहाड वो कुछ्वाली का पहाड जो के चंडी-गध divor असानी से दिखता है खुषाली से पूरां चंडी-गड का वीव बहुत शिमला जाने के लिए आपको तीन स्टेटों में से होकर गुजरना पड़ेगा सबसे पहले चंडी गड़ाएगी फिर हर्याणा उसके बाद आपकी एंट्री होगी हिमाचल में अभी हम हर्याणा में हैं वो देखो सामने कितना सुंदर विउ दिखता है यहीं से ही बस बहुत सुंदर सुंदर विउ दिखने लगयाते हैं और चड़ाई शुरू हो याती है हमने यह ट्रिप सुबह सुबह किया था अगर आप यहां पर दपैर को आते हो तो आपको यहां ट्रैफिक काफी मिलेगा और वीकेंड पे तो यहां छोड़ दो बाते इतना रश होता है कि यहां जामी जाम लगे होता है गर्मी बहुत ज़्यादा होने के कारण लोग फिल स्टेशन पर बहुत ज़्यादा जाने लगे हैं हम आपको दिखाते हैं आके कहां कहां पर जाम लगता है जादा चड़ाई ज़्यादा होने के कारण ट्रक भी यहां असानी से नहीं चड़ रहे हुए यह देखो रोड कितनी सुन्दर बनी हुई है ऐसे लगता है हम जैसे इंडिया में नहीं कहीं बाहर गुम रहे हूँ क्योंकि सडके में यहां पर बहुत ही सुन्दर बनी हुई है यह रोड सोलन तक तो बहुत ही सुन्दर है और साफ सुतरा है आपको यहां वहां तक जाने में कोई दिक्कत नहीं है मगर उससे आगे थोड़ा रोड बन रहा है वह देखो सामने हिमाचल का बॉटर आ गया है यह लो हम एंट्री हिमाचल में कर रहे हैं हिमाचल में आपका बहुत बहुत स्वागत है वैलकम टू हिमाचल परदेश सोलन जहां से 42 किलमेटर की दूरी पर है और शिमला तकरीबन 90 किलमेटर की दूरी पर है यहां तो ट्रक की ट्रक ज्यादा दिख रहे हैं क्योंकि अब एपल का भी सीजन आ गया है ऐसे लग रहा है यह सारे ट्रक के नवर की सेट जा रहे हैं और वहां से एपल भरके लेके आएंगे यह देखो यह छोटीयं गाड़ी हैं यह भी खाली जा रही हैं ये भी वहाँ से एपल ही लेके आएंगी अब हमने हिमाचल में एंट्री कर दी है अब हम परमानू बॉर्डर पर पहुंचने वाले हैं मौसम देखो कितना अमेजिंग है हर जगा बादल ही बादल दिख रहे हैं यहाँ पे स्पीड ब्रेकर भी है और आपको थोड़ी गाड़ी ध्यान से चलानी चाहिए बादल ज़्यादा होने के कारण आपको दूर से पहाड नहीं दिख रहे अब हम हिमाचल एंट्री बॉर्डर पर पहुंच गए हैं अब यहाँ आपको छोटी गाड़ी का 40 पर एंट्री फिस देनी होगी इसके बाद ही आप हिमाचल पर एंट्री कर सकोगे यहाँ पर भी काफी जाम लगता है कई बार तो यहाँ से निकलने के लिए घंटों लग जाते हैं बस हिमाचल में जब सबसे पहले हम एंट्री करते हैं वहीं पर ही दिक्कत आती है उसके बाद तो कोई आती नहीं है अब देखते हैं आगे कोई ना कोई तो जाम मिलेगा यह मिलेगा उपर देखो उपर क्या सुन्दर मौसम है उसके बाद आता है परवानू चंडीगर से इसकी दूरी 29 किलो मेटर की है यहां की फेमस केबल काल टिंबल ट्रेन है और बहुत ही हाइट पर बना है एक होटल मौक्ष हिमालिया रिजोट जहां से परकीरती का बहुत ही सुन्दर नजारा देखने को मिलता है यह शिवाली की पहाड़े में काफी ज़्यादा हाइट पर है इसकी उचाई से आप पहाड़ों की सुन्दरता देखकर हैरान रह जाओगे यहां की पॉपुलर प्लेसे रोबे ट्रेकिंग, नेचर बाइकिंग, काली मदा टेंपिल, डगशाई और गोर्खा फोट है हम बाहर निकल आए, यह देखो सामने हिमाचल की खूपसूरती का नजारा, यह बहुत ही मनमोहक है और देखने लाइक है आप यहां पर रूख के फोटो क्लिक करवा सकते हो, अब आगे हैं हम परवानू बोडर पे यह जो लेफ्ट वाली साइड परवानू का रस्ता जाता है, पहले हम इदर सी आते थे जहां से अभी हम आए हैं, यह नया रोड बना है एक बात हो आपको बतानी भूली गए, यहां से लेफ्ट मुड़के परवानू साइड सिर्फ दो मिनिट की दूरी पर यहां पे अचार की शॉप्स है, वहां पे आप वेज नॉन वेज अचार ले सकते हो यह यहां का बहुत ही फेमस अचार है, यहां पे भी बहुत ज़्यादा जाम लगता है, क्योंकि यहां पे परवानू टिंबर टेन है सड़क सिंगल है सारी, इसलिए यहां पे भी कभी गंटों गंटों का जाम लगयाता है अगर आप परवानू टिंबर टेन का नजारा लेने चाहते हो, तो आप यहां पे राइट सेट पे आगे मुड़के यहां एंट्री कर सकते हो और सिधा उपर टिंबर टेन से होटल में जा सकते हो, यहां उपर फाइब स्टार होटल है, यहां से आपको परकिर्ती का बहुत ही सुन्दर नजारा देखने को मिलता है अब आगे हैं फोर लेन पे यहां से शिम्ला का सफर बहुत ही अमेजिंग हो याता है, गाड़ी चलाने का तो यहां पर ही मज़ा आता है अभी हम जाबली क्रोस कर गए हैं यहां शिमला रोड पर मैकडॉनल्स भी है आप यहां पर खाने पिने का नजारा ले सकते हो मैकडॉनल्स अभी यहां पर ही है फिर उससे आगे आपको शिमला में ही मिलेगा यह धरमपूर से थोड़ा पिछे है और रास्ते में यहां छोटे छोटे ढबे भी है यह ड्रक वले जो खड़े हैं यह छोटे ढबों में ही अपना खाना खाते हैं और यहां पर अराम करते हैं और फिर निकल जाते हैं रातो रात अपने मन्जिल की और अभी बारिश का मौसम है थोड़ा सडक पे भी मिट्टी डली हुई है बारिश और मिट्टी हमारे कार के उपर डल रही है इसी वज़े से हमारे कार का शीशा भी थोड़ा गंदा हो गया है यह देखो पहाडों के मिट्टी कैसे खिसकी हुई है यह सारी लेंड्सलाइड अभी 10-15 दिन पहले ही हुई है यहाँ पे बहुत जमाचार बारिश हुई थी यह जो देखते हो आप पहाडों के बीजे हलके हलके छोटे होटे पाइप डले हुई है यहाँ से हलका हलका पानी रिष्ता रहता है यह इसलिए लगाए हुई है क्योंकि बरसाद के मौसम में यहाँ पे बारिश पढ़ती है और यह पहाड बारिश के पानी से भर जाते है फिर इनी पहाडों के बीज से हलके हलका पानी रिष्ता रहता है यह पानी इनी पाइपों में से रिष्ता है कोई भी पहाड ना खिसक जाए इसी वज़े से ये पाइप लगाए हुए है ये देखो सामने शिमला रेलवे ट्रैक भी दिख रहा है शिमला ट्वाइटरन की जर्नवी बहुत ही अमेजिंग है यहाँ पे भी आपको बहुत ही अमेजिंग वियू दिखते हैं आप कार में तो बहुत बार गए होंगे मगर एक बार आप शिमला ट्वाइटरेन से भी जाकर देखने हैं वो देखो सामने उपर ट्वाइटरेन का ट्रैक दिख रहा है कालका से शिमला जाने के लिए आपको 103 टनल में से होकर गुजरना पड़ता है और सबसे लंबी टनल बरोग की है बरोग भी यहाँ आने वाला है मगर हम बरोग से काफी साइट से निकल जाएंगे शिमला रेलवे ट्रैक में रोड से काफी दूर उपर हाइट पर बना हुआ है और रोड थोड़ा नीचे है शिमला रेर्वे ट्रैक कभी पहाड के उस पार हो जाता है और कभी पहाड के इस पार और कभी रोड के बिल्कुल साथ ही हो जाता है और कभी कभी ट्रेन इस रोड के नीचे टरनल से भी गुजरती है आप इन सुन्दर सुन्दर पहाडों के रास्ते का नजारा लेते जाओ और वीडियो को लाइक शेयर भी करते जाओ ताकि जो कोई पहले शिमला नहीं आया और उसको भी दिखाओ कि शिमला की रोड कैसे बनी हुई है यहाँ पे आपको ड्राइविंग के कितने अच्छे स्किल्स चाहिए अभी हम पहुँचने वाले हैं धरमपुर के पास यह सनावर का टोल्टक्स आ गया है यहाँ पे भी आपको कार के 65 रूपेज चार्जिस देने होंगे अगर आपके पास फास्टेक नहीं है तो आपसे यह डबल चार्जिस लेंगे इसलिए आप कार में हमेशा फास्टेक लगा के रखो बस इसी टोल्टक्स को क्रोस करते ही मौसम में अचानक बदलाव आ जाता है और ठंडी-ठंडी हवा चलने लगती है जब हम धरमपुर पहुंचते हैं तो एकदम से मौसम ठंडा हो जाता है यह देखे यहां पर पहाड पी गिरा हुआ है इसी वज़ा से रोड भी उदर बंद कर दी है अब हम दूसरी साइट पर ही जाएंगे अब हम पहुंच गए हैं धरमपुर और यह आ गया है सबसे यू टर्न वाला मोड और आगे है कसौली चौंक वो देखो सामने कसौली चौंका आ गया है यहां से हम लेफ्ट को अगर टर्न करते हैं तो यह सीधा रास्ता जाता है कसौली को कसौली की दूरी यहां से तकरीबन 11-12 किलोमेटर की है अगर आप कसौली की पूरी वीडियो देखना चाते हो तो हमारे चैनल पर कसौली की वीडियो सर्च कर सकते हो कसौली के व्यूज बहुत हैं और यह बहुत ही ज्यादा हाइट पर बना हुआ है कसौली से सिधा शिमला का व्यू दिखता है कुसौली और शिमला दोनों अंग्रेजों के बनाए हुए स्थान है नैचुरल ब्यूटी और यहां की सुन्दर्ता का आप अच्छी तरह से इंजॉय कर सकते हो यह बहुत ही छोटा सा हिल स्टेशन है यहां पे आपको संसेट और संराइज व्यू भी देखने को मिल जाएगा कुसौली की धरमपूर से दूरी 10 किलोमेटर की है एक रास्ता यह भी कुसौली को जाता है और यहां पे धरमपूर पे पास पट्रॉल पंप भी है और हाँ अगर आपने पट्रॉल डीजल डलवाना है तो आपको हिमाचल में सबसे सस्ता डीजल और पट्रॉल मिल जाएगा धरमपूर का एक और फेमस ग्यानी का धबा भी है यहां पे आपको बहुत ही अमेजिंग फूड मिल जाएगा यहां पे वेज नॉन वेज भी मिलता है और बहुत ही सारियां पीजा सिनेक्स की शॉप भी है यहां पे मेन धरमपूर में आपको मुंबई चपाट्टी छोटा सा रेस्टूरेंट भी मिल जाएगा यहां पर आपको अच्छी सारी डिशिज अलू पराठा स्नेक्स वेरा ले सकते हो धरमपूर में रेलवे स्टेशन भी बहुत फिमस है उसके बाद हम निकल गए हैं आगे सोलन को धरमपूर से शिमला की दूरी तकरीबन 60 किलोमेटर की है यह देखो रोड कितना सुंदर बना हुआ है मगर दिक्कत इसमें यह है कि यह वन वे था अब यह टूवे बन गया है अभी थोड़ा समय पहले जो बरसाते हुई है वहां शिमला मेन हाइवे में एक लैंडसलाइड हुई थी वहां पर पूरी की पूरी सड़क धस गई इसकी वज़ा से वहां का रास्ता काटकर इधर को खोल दिया गया है नहीं तो यह सिंगल वे था आप आखे बंद करके असानी से यहां सिधी गाड़ी चला सकते हो अब यहां से दूसरी से देखो कितनी स्पीर से गाड़ीयां आ रही है जो टरनल वाला रास्ता था वो बंद हो गया है अब आप यहां सिधा सोलन में पहुँचोगे अभी यहां पे चड़ाई चड़ाई है उसके बाद थोड़ा आगे सोलन जब पहुँचने वाले होगे वहां पे थोड़ी उतराई मिलेगी आपको दोस्तों उसके बाद हम पहुँचने वाले हैं सोलन कि देवगार्ड यहांसे 5 किलमेटर की दुरिभार्ण सौलन साथ किलमेटर की दुरि पर शुम्ला फिफ्टी थी किलमेटर की दुरिभार्ण है पहो गया है यह भी दूर से शिमला जैसा ही दिखता है रात को यहां का विव बहुत सुंदर देखने वाला है तो सोलन भी काफी फेमस है सोलन का सोलन ब्रेवरी भी बहुत फेमस है सोलन को मशरूम की कैपिटल भी मानते हैं चंडिगर से आप यहां एक से गेड़ घंटे में पहुंच सकते हो यहां की मोस्ट फेमस प्लेशिस शूली माता मंदिर है जिसके नाम से सोलन बना हुआ है और यहां का famous मंदिर जो टोली शिप मंदिर है जो कि एशिया का सबसे उंचा मंदिर है यहां पे देखने वाली Solon Brevory भी है और उसके साथ मोन शक्ती Heritage Park भी है जो कि बहुती सुन्दर बना हुआ है मोन शक्ती पार्क सोलन से तकरीबन 13-14 किलोमेटर की दूरी पर है अगर आप यहां पर विजट करना चाहते हो तो हमारे चैनल पर आके मोन शक्ती Heritage Park की वीडियो देख सकते हो अब हम पहुंच गया है सोलन सिटी में यहां से लेफ्ट वाली साइड उपर को रस्ता जाता है सोलन शहर को और सीधा चला गया शिमला को यह अभी नया रास्था बना है पहले हम लेफ्ट से इधर को ही शिमला जाते थे यह आगया है सोलन का बास्टर्ड है यहां पर मंडी भी है और उससे आगे थोड़ा जाके सोलन शहर आते ही यहां पर थोड़ा सा कभी कभी जाम भी लग जाता है क्योंकि यहां पर रेलवे क्रोसिंग है वैसे तो यहां ज़्यादा टाइम नहीं लगता फिर भी 10-15 मिंट लगी जाते हैं बस उसके आगे रोड बनने स्टार्ट हो गई है बस ऐसी आती जाएंगे कभी मिटई आगी कभी गर आगया कभी सिंगल सटक आगी के देखो डबर रोड भी यहां पर त्यार हो रही है कई लोग तो यहां पर बाइक पर जाने का मज़ा है वो नहीं कुछ लोग बाइक पर यहां से शिमला कुलू मनाली बहुत जगा गुम कर आते हैं और कि नौर साइड लहौल, स्पिती, चितकुल, सारा सफर बाइक पर ही करते हैं, अब देखो, रोड फिर से सिंगल स्टार्ट हो गई, अब ये शिमला तक ऐसे ही है, नई सटक बनने की वज़े से देखो, हर जगा धूली-धूल, मिट्टी-मिट्टी चड़ी हुई है, अगर आप बाइक पर ज उनिवस्टी है, वो सारा रोड उनिवस्टी से भरा हुआ है, वहाँ लोग दूर-दूर से अपनी स्टड़ी करने आते हैं, बडु साहब भी काफी फेमस है, वहाँ पर भी बहुत अच्छी स्टड़ी होती है, ये देखो कैसे नई सटक बन रही है, और डबल रोड हो रही अभी चंडीगाड से शिमला जाने के लिए रही से तीन घंटे लगते हैं, जब ये सड़क त्यार होगी तो आप सिर्फ दो घंटे में ही शिमला पहुंच सकते हो, मोन शक्ती हेरिटर जाने के लिए स्लोगडा के पास से रस्ता कट करता है, आप जब भी सोलन क्रोज करोग तो सोलन से कंडागाड जाते वक्त आपको राइट सेट पे बहुत ही उंचा पहाड काली का टिबबा भी दिखने लग जाएगा, जो की चैल से 7-8 किलोमेटर की दूरी पर है, मगर ये सोलन से भी दिखने लग जाता है, आप इस जगा के दर्शन कर सकते हो, मगर अभी झाल प्पार प्पार पे दिखने लाइट Если बहुत है खंए, उ़को रहे भी दूरी, न मगर, जाएट भी दूरी इस जाते प्रम पिल्वेंस कुर आ इस जाना एभी बहाईब तो अब हम पहुंचने वाले हैं कंड़ा घाट यहां से भी सड़क देखो बहुत तंग हो गई गया कंड़ा घाट का रास्ता काफी तंग है यह बीच बजार से ही होकर जाता है इसको डाइवर्ट करने के लिए अब यहां पे नई टैनल बन रही है जो कि सारे कंड़ा घाट का क्रोस कर जाएगी कंड़ा घाट से एक और रास्ता जाता है राइट साइट को वो है सादुपुल को सादुपुल भी केंपिंग के लिए बहुत ही फेमस है और उसके आगे रास्ता जाता है सीधा चैल पैलस को वो पटेला के महराजा के नाम पे बना हुआ है वो भी काफी फेमस है आप हमारे पर चैनल पर वीडियो जाके देख सकते हो यह देखो हम भी बजार से घुजर रहे हैं बजार यहां पर काफी दंग है यहां पर गंटों जाम लगयाता है वीकेंड पर तो यहां से निकलने में कम से कम एक गंटा लगयाता है अब देख लो सूबा का टाइम है मगर इतना तकरीबन आधा पॉने घंटे का है और वो भी काफी हाइट पर है कंडागाट क्रॉस करने के बाद ठीक 10-15 मिनिट के बाद आता है बहुत ही फेमस होटल कलब महिंद्रा कि यह विव पर बने हुए है सारे कुलर महिंद्रा होटल बहुत ही अच्छे व्यूपांट पर व्हें है अगर आप यहां पे स्टे करना चाते हो तो आप कर सकते नेhte हो के जयτα है मगए यहां रहने में जो मजा आने वाला है वो कही और नहीं है अप थोड़ा बड़े-बड़े पहाड शुरु हो गए हैं क्योंकि हम शिम्ला के बिलकुल नजदी यदिदी कानु आनेवाले हैं शिम्ला में थो खेर है एतन ज्यादा बड़े नहीं है मगर जब शिमला से आगे जाओंगे रामपूर की नौर साइड पहाड तो वहां पे देखने वाले हैं इतने इतने बड़े पहाड देखकर हैरान हो जाओगी पट्रॉल पाम भी जगा जगा बने हुए हैं आपको शिमला जाने के लिए पट्रॉल पो आने की दिक्कत नहीं आएगी मौसम भी यहां पर बहुत सुहबना होने वाला है आगे देखो बादल कैसे सडक पर आ रहे हैं अब हम पहुंच गए हैं शिम्ला के बेरियर पर यहां की दूरी बहुत कम रह जाती है डबल रोड का कम सिर्फ यहां तक ही है उसके आगे डबल रोड नहीं है आपको सिंगल ओड से ही जाना पड़ेगा उसके आगे अब हम पहुंचने वाले हैं शोगी यह आ गया है शोगी आप यहां से दो टर्न कर सकते हो एक तो रास्ता जाता है शोगी से माता तारादेवी को और एक रास्ता जाता है जुबारहटी एरपोट को अगर आप चंडिगर से शिमला या डैली से शिमला आना चाहते हो तो वाया एरपोट शिमला पहुंच सकते हो जुबारहटी से शिमला एरपोट की दूरी तकरीवन 20-22 किलो मेटर की है एरपोट से आप आधे गंटे में शिमला पहुंच सकते हो शोगी का बयार भी में रोड पर है आप यहां खाने पीने का भी इंज्वाई कर सकते हो रो तटारदेवी को ये रास्ता शिम्ला को भी 25ृ अगर आप कूफरी जाना जाथे ओ यहां से राइट सायट को कूफरी सीदा जा सकते हो यहां से आपको कुफरी थोड़ा नेड़े पड़ेगा अगर आप शिमला होके जाते हो तो शिमला में कभी-कभी जामला गयता है और ट्रैफिक ज़्यादा होने के कारण समय भी ज़्यादा लगेगा यह देखो अब बादल स्टार्ट हो गए है यह देखो अब बादल सड़क पर आकर गिरने लगे है इसे कहते हैं कुदरत का हसीन नजारा इसे देखने के लिए सैलानी दूर दूर से आते हैं अगर यह नजारा किसमत वालों को ही मिलता है अभी आगया के देखो और कितना सुन्दा नजारा दिखने वाला है यह देखो मौसम कितना हसीन हो गया है हर जगा बादल ही बादल नीचे खाई में तो कुछ नहीं दिख रहा अगर यहां पे इतना मौसम सोहब ना है तो शिमला में मौसम कैसा होगा वहां पे तो और भी ज़्यादा बढ़िया होने वाला है सड़क भी आदी गिली हुई हुई है क्योंकि यह बादल पहाड से टकरा रहे है रिम जिम रिम जिम बारिश हो रही है यह देखो और दुन्दा आगी अब कार भी हमें स्लो करनी पड़ेगी कई लोगों ने तो अपनी कार की लाइट्स भी आन कर लेगी है अगर आप कभी शिमला घुमने आओ तो मौनसून के मौसम में ही आना लैंड्स लाइट तो होती ही है मगर यहाँ घुमने का जो मज़ा मौनसून में है वो और किसी सीजन में नहीं अगर सुनो में आते हो तो यहां पर बहुत जादा सनो देखने को मिलती है अगर ज्यादा गर्मियों में आते हैं तो आपको मौसम तो साफ मिलता है मगर ऐसा नजारा नहीं मिलता सड़क पर साइड पर कार रोक के देखो लोग कैसे इंजॉय कर रहे हैं और अपनी फोटो क्लिक कर रहे हैं अभी थो लोग जी हम पहुंच गए अब शिम्ला अभी हम शिम्ला के कच्छी घाटी में हैं यहां पर वे आपको होटल देखना को मिल जाएंगे कि यह देखो यह रास्ता गया लेप्ट सैट को मंडी को अगर आप मंडी कुलू मनाली जाना जाते हो तो यहां से टर्न कर सकते हो अभी हम शिम्ला आइस बीटी रोड से गुजर रहे हैं यहां से सारी स्टेट्स को बसिज अवेलेवल हैं अगर आपको शिम्ला से डेली जिलंदर चंडीगर कहीं भी जाना है तो आपको यहां आईस बीटी में ही आना पड़ेगा यहां से आपको बस मिलेगी अगर शिम्ला में बस लेना जाते हो तो वहां आपको लोकल बस ही मिलेगी ISBTC अगर आपको शिमला से बस लेनी है तो यहां से मिल जाएगी सारी लोकल बसे यहां से ही चलती है ISBTC दस रपे में आप सीधा शिमला पहुंच सकते हो यहां से शिमला स्टार्ट हो जाता है यहां देवदार के गने जंगल जब दिखने लग जाएं तो समझ लेना के शिमला स्टार्ट हो गया है अब थोड़ी खड़ी चड़ाई भी शुरू हो गई है और रास्ता भी थोड़ा तंग है क्योंकि हम शिमला शहर के अंदर आ गए है चोटे-चोटे धाबे भी यहां आपको देखने को मिल जाएंगे और बड़े-बड़े होटल भी देखने को मिल जाएंगे अगर आपको विदान सभा, वाइस राइलेवज, एडवान्स टडिज जाना हो तो आप यहां लैप साइड से उपर गी और जा सकते हो यहां पर बस जिज नहीं जाती है आपको यहां से प्राइवेट वेहिकल या फिर अपनी कार लेके ही जानी पड़ेगी एडवान्स टडिज जाने के लिए यहां से सिर्फ दस मिनट का रास्ता है शिमला में मौसम देखो कितना साबना हुआ हुआ है सारा शिमला बादलों से गिरा हुआ है सामने की तरफ तो कुछ नहीं दिख रहा अगर यहां बादल ना हो तो यहां सारे होटल शिमला के बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं अब हम आ गए हैं विक्ट्री टरनल के पास यहां से आपको कार सेंटर में रखनी पड़ेगी विक्ट्री टरनल से लेफ्ट साइड वाला रास्ता कुफरी नालदेडा मशूबरा को जाता है और शिमला शहर को सीधा रास्ता जाता है हम निकल गए हैं सीधा शिमला शहर को लिफ्ट वाली साइड विक्ट्री टरनल के पास भी विक्ट्री होटल भी है यह देखो छोटे होटी शॉप्स हैं और घबे भी बने हुए हैं कि यह उपर को रास्ता सिधा मालोड को जाता है अगर आप मालोड जाते हो तो यहां से सिधा पैतल जा सकते हों मखर कार यहां पे लेकर अलाओट नहीं है अब हम आ गए शिमला के परणे बस टेंड पर कम आँ है मैं अब किश्ड़ कुजर रहे हैं यह सारा बस ट्एंड है आप यहां लोकल बस लेके शिमला कुम सकते हो जी च्छोटे ओटी यहां दाबे भी बने हुए हैं आप यहां बहुत ही सस्ते में खाना खा सकते हूँ यहां पे आपको अलू का प्रोटा से 25 ती सर्वेका मिल जाएगा और यह है शिमला बस्टन के पात बहुत ही फेमस मिलाब ढबा यहां भी आपक आराम से बैठके प्रेकपस्ट लांच दिन में कर सकते हो आपको यहां अलू का प्रोटा में पहुत सस्ता मिल जाएगा तो यहां पे तंदूरी अलू प्रोटा वे आपको पचिस दिस रुपे का मिल जाएगा और नॉन वैंच की प्लेंट सिर्फ एक सो बीस प्रोटा में मिल जाएगी और यहां शिंपला का फेमस दूर्द्वारा सिंग सबार को कि वनको सामने उपर मालोड़ दिख रहा है कि वादल ज्यादा होने के कारण और मौसम ज्यादा स्वाबना होने के कारण आप उपर कुछ नहीं दिख रहा अगर आप साफ मौसम में आ वीडियो में ज्यादा ज्यादा इन्फरमेशन देने की कोशिश की है अब यह हम पहुचने वाले हैं सिदा इस प्रिफ्ट पार्किंग की वर्ड़ दिख रहा हुआ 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 है हुआ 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 है यह आगया है शिम्बा का बहुत ही फेमस कंबर्मेर होटल जो की अंग्रेजों के जमाने काड़ा है यह लेफ्ट वाला रास्ता जाता है सीधा लिफ्ट की और यहां से आप दसर पे देखें लिफ्ट से सीधा उपर मालोड पहुंच सकते हो और इसके सामने ही है कार पार्किंग जो की बहुत ही सस्ती है आप यहां पे डेट सो से दो सो चार्जिस देकर बारा गंटे कार पार्क कर सकते हो वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दें और साथ में बेल आइकन वाला बटन भी दबा दें ता कर दीजिए सारे दोस्तों को लाइक शेयर और सब्सक्राइब लाइक शेयर जर सब्सक्राइब